अगर आप दलहन मिलाते हैं, खल्ली मिलाते हैं और इसको काफ़ी दिन तक स्टोर किया हुआ रहता है तो इसमें फंगस लगने की संभावना रहती है, जो बारिश के मौसम में आम समस्या है। तो आप ताज़ा दाना बनाकर अपने पशुओं को खिलाएंगे और ख़ास करके जो इस मौसम में अभी हरा चारा की प्रचुर मात्रा मार्केट में भी उपलब्ध है और किसानों के पास भी उपलब्ध है, तो हम जो सीजनल है अभी, जैसे हमारे पास मल्टी मल्टीकट नेपियर ग्रास है, हमारे पास मल्टीकट सूडान है या ज्वार है जो कि अब किसान के पास तैयार है, उसे आप काट के अपने जो निर्धारित मात्रा है उसको सूखे चारे और हरे चारे को मिक्स करके खिलाएं। तो इसमें आपके पशुओं में खास करके जो उत्पादकता इसकी बनी रहेगी और बैलेंस फीडिंग कराएंगे। जैसा हम लोगों ने बताया कि आप अगर फीड में मिनरल मिक्सचर मिक्स कर देते हैं तो ठीक है, अन्यथा आपको अलग से प्रतिदिन प्रति पशु 30 से 50 ग्राम जो मार्केट में कोई भी अच्छे कंपनी का मिनरल मिक्सचर उपलब्ध है उसको एडिशनल हम लोग मिक्स करते हैं, नमक मिक्स करते हैं 25 से 50 ग्राम। तो अगर आप दाना अपने बनाते हैं और उसमें ये मात्राएं मिली हुई हैं तो आपको अलग से नमक और मिनरल मिक्सचर देने की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार से हम अपने पशुओं के स्वास्थ्य प्रबंधन पर, आहार प्रबंधन पर, साफ सफाई पर अगर ध्यान देते हैं तो निश्चित रूप से हमें अपने डेयरी व्यवसाय है इससे लाभ होगा। और दो तीन बातें और है बेसिक बात कि अपने पशुओं को जो खास करके पशुशाला में जब साफ सफाई करते हैं दुहाई के समय और दुहाई के बाद आपको विशेष ध्यान देने का, चूँकि अब जब हम लोग के पास दूध की प्रचुर मात्रा है तो हम लोग स्वच्छ दूध उत्पादन की ओर जा रहे हैं। तो सबसे पहले दुहने के पहले आप अपने पशुओं के थन की धुलाई कर लें और दुहने वाले के हाथ की सफाई, खासकर बर्तन की सफाई, इन चीज़ों पर अगर हम ध्यान देंगे और कंप्लीट मिल्किंग अर्थात दूध थन में छोड़े नहीं। और तीसरी बात है कि दूहने के बाद अपने पशुओं को कम से कम आधा घंटा 45 मिनट तक खड़ा रहने दें, क्योंकि दूहने के बाद उसका जो स्फिंक्टर रहता है मैमरी ग्लैंड का, उससे अगर वो बैठ जाता है तुरंत तो उसमें उससे असेंडिंग इन्फेक्शन लगने का चांसेस रहता है। तो इन सब बातों पर हम छोटी-छोटी बातों पर अगर ध्यान देंगे तो डेयरी व्यवसाय से हमारे पशुपालक भाई फ़ायदा ले सकते हैं, उनके स्वास्थ्य प्रबंधन से, उनके आहार प्रबंधन से और उनके स्वास्थ्य प्रबंधन पर ध्यान दे के आप अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं।